Good morning students ओम नमः शिवाय स्टैंडर्ड सेवन्थ Sanskrit. Sanskrit में lesson number three lesson number three है कोरुकम who is healthy कोरुकम कौन निरोगी है? तो ये हमारी शारीरिक प्रतिक्रिया दिखाई है कि हेल्दी होने के लिए हमको क्या करना है, क्या खाना है, कैसे खाना है, कब खाना है तो हम निरोगी मतलब हेल्दी होते हैं, वो दिखाए। छोटी सी स्टोरी है मतलब बहुत अच्छी है कि हेल्दी रहने के लिए हमको टाइम पे खाना चाहिए, ज़रूरत से कम खाना चाहिए, वो परफेक्ट टाइम दिखाया है और वो निरोगी रह सकता है। को रुकम who is healthy healthy कौन है, निरोगी कौन है। तो लेसन वर्ड टू वर्ड समझे तो एक पक्षी अस्ति, एक बर्ड था, एक पक्षी था। सह आकाशे अत्र तत्र गच्छति, वो आकाश में, वो इन the sky, Akash in the sky, आकाश में, अत्र तत्र यहाँ तहाँ, अत्र तत्र here and there, यहाँ और वहाँ, तो वो आकाश में अत्र तत्र गच्छति, इधर उधर हो रहे थे। सह पुनः पुनः वदति को रुक, वो पुनः पुनः मतलब बार बार, वदति बोलता है, वदति बोलता है। कोरुकम निरोगी कौन है? एक बर्ड था, वो आकाश में इधर उधर जा रहा था और बोलता था कि निरोगी कौन है, कोरुक कोरुक ऐसा बोलता था। कह निरोग भवती, निरोगी कौन है, हेल्दी कौन है। आकाश में बर्ड जो उड़ रहा था वो अपने हिसाब से बोल रहा था कि निरोगी कौन है। पक्षी द्वारम द्वारम अटति, पक्षी द्वारम एक द्वार से दूसरे द्वार, मतलब एक घर के ऊपर बैठ के दूसरे घर के ऊपर जा रहा था, अटति जा रहा है, एक द्वार से दूसरे द्वार, एक घर से दूसरे घर जा रहा था। एकम एव प्रश्नम पृच्छति, एक ही क्वेश्चन पूछ रहा था, एक ही क्वेश्चन पूछ रहा था कि क्या जनाः उपहासम कुर्वन्ति, क्योंकि क्वेश्चन क्या था, कोरुकम, निरोगी कौन है, उसको जानना था कि कौन निरोगी है। तो एक ही क्वेश्चन पूछता था और उड़ते उड़ते वो बोलता था कि कौन है निरोगी, कौन है निरोगी। जनाः उपहासम कुर्वन्ति, जो लोग हैं सब लोग उसके ऊपर हंसते थे। उपहासम मतलब हंसते थे।
जनाः उपहासं कुर्वन्ति, कः अपि उत्तरं न ददाति, कोई भी उसका उत्तर, कोई भी उसका जवाब नहीं देते थे। पक्षी ही निराशः भवति, पक्षी जो बर्ड था वो निराश हो गया, क्योंकि उसको जो क्वेश्चन था कि को रुका, कौन हेल्थी है, कौन निरोगी है, उसका जवाब किसी से नहीं मिला। सह वनम गच्छति वृक्षे उपविशति च, तो वहाँ एक जंगल था, वहाँ वन में जाते, गच्छति जाना, वनम जो जंगल है जंगल में जाते, वन में जाते, वृक्षे उपविशति च, एक वृक्ष की जो डाल है उसके ऊपर उपविशति बैठता है। वृक्षस्य अधः वैद्यर्षि वाग्भट अस्ति, जो वैद्य वाग्भट गुरु ऑफ आयुर्वेद, जो एक डॉक्टर, आयुर्वेद डॉक्टर, वो वाग्भट नाम के एक ऋषि बैठे थे, वहाँ एक पेड़ के ऊपर जाके डाल के ऊपर बैठा। पक्षी पुनः वदति, जो बर्ड था उसने फिर से बोला, को रुकम, को रुकम, तो निरोगी कौन है, निरोगी कौन है मतलब कौन है हेल्दी। इति वाग्भट शृणोति, ऐसा वाग्भट जो ऋषि बैठे थे, वाग्भट ऋषि, उसने शृणोति मतलब सुना, शृणोति लिसन्स टू, सुना। सह वदति, उसने बोला, जो ऋषि है उसने बोला, हित भूख मित भूख ऋत भूख इति। हित भूख मतलब जो जरूर पड़े तब जो खाते हैं वो। मित भूख मतलब जो ज़रूरत से ज़्यादा नहीं खाते हैं वो। और ऋत भूख तो सीजन के हिसाब से जो खाता है वो। तो हमारी आदत ऐसी होती है कि ज़रूर ऐसा होना चाहिए कि जो ज़रूरत है उससे हमेशा थोड़ा कम खाना चाहिए। हमारी जो निरोगी इसमें हम निरोग ऐसे रह सकते हैं कि जो ज़रूरत से थोड़ा कम खाए। और ऋत भूख तो सीजन के हिसाब से, सीजन के हिसाब से खाना चाहिए। और हित भूख ज़रूरत से ज़्यादा जो नहीं खाते हैं वो निरोगी रह सकते हैं, क्योंकि हम ज़्यादा से ज़्यादा डाले पेट में डाले तो पेट दर्द होता है, कुछ भी हमको बॉडी में इफेक्ट करता है। तो योग्य टाइम थी, योग्य टाइम से मित भूख जो ज़रूरत से थोड़ा कम जो खाते हैं वो मेरे हिसाब से निरोगी है। वाग्भट ऐसा बोलते हैं कि मेरे हिसाब से वो निरोगी है। अर्थ अस्ति यह हितकारी भोजनम करोति यह मितम भोजनम करोति, जो हमारे बॉडी के लिए जो सही है, हितकारी, हित हमारे बॉडी के हित में है वो खाते हैं। भोजन करोति यह मितम भोजन करोति, जो हमारे बॉडी के लिए जो ज़रूरत है वो पूरते जो मित भूख मतलब जो ज़रूरत से कम खाते हैं वो वो ऐसे भोजन करते हैं। नेक्स्ट पेज। यह ऋतु अनुसारम भोजनम करोति। सीजन के हिसाब से जो भोजन करते हैं, बारिश की मौसम में पेट में ज़्यादा नहीं डालना चाहिए, ज़्यादा खाना नहीं चाहिए, तो जो ऋतु अनुसार सीजन के अनुसार जो भोजन करते हैं वो सह एव निरोग भवति, वो हर रोज के लिए निरोग रहते हैं। संतुष्ट पक्षी ऋषि समीपम आगच्छति। वो एक जो डाल पर बैठा था वहाँ से वो संतुष्ट होकर, क्योंकि उसने जो क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर ये ऋषि के पास से मिल गया, तो वो ऋषि के पास आ गया और सह ऋषिम नमति, वो ऋषि को नमस्कार करता है। अनंतरम स्वस्थानम गच्छति, वो उसके पास से आशीर्वाद लेके अपने चले जाते हैं। Okay, thank you.